हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं अच्छे होंगे। तो आज के वीडियो में हम बात करेंगे Ahuja lxa 4500। तो दोस्तों हम आज Ahuja lxa 4500 amplifier के बारे में हम बात करेंगे और साथ ही साथ हम इसका भी जानेंगे इसका प्राइस, लोड कैलकुलेशन और साथ ही साथ इसका डंपिंग फैक्टर भी जानेंगे और अप्रोक्स प्राइस और वेट भी जानेंगे। साथ ही साथ आप ये भी जानेंगे इस पर कितना वाटेज का टॉप और कितने वाटेज का बेस चलाना चाहिए। चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपके तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप डीजे से रिलेटेड वीडियो पाना चाहते हैं तो यह चैनल आपके लिए बहुत ज़रूरी है। तो Dj Gyan चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर प्रेस करें और, और वीडियो को लाइक करें। तो चलिए दोस्तों हम बात करते हैं Ahuja lxa 4500। तो हम बात करेंगे दोस्तों इसका फ्रंट पैनल पे बात करेंगे जिसमें एयर क्रॉसिंग का जाली दिया गया है। और दोस्तों हम बात करेंगे इसका ब्रांड वैल्यू Ahuja का लोगो फ्रंट पे आपको दिखाई देगा। उसके नीचे आप आएंगे ऑन और ऑफ का स्विच दिखाई देगा और जस्ट बगल में आप आएंगे तो उसमें आप चैनल ए चैनल बी का गेन वॉल्यूम दिखाई देगा। तो दोस्तों उसके बगल में आप देखेंगे तो ऑन का एक इंडिकेटर दिखाई देगा और लिमिटर। तो दोस्तों उसके नीचे आप आएंगे तो वॉल्यूम, वॉल्यूम का इंडिकेटर आपको दिखाई देगा। जो वॉल्यूम कम ज्यादा करेंगे तो इंडिकेटर शो करता है। तो उसके, उसके बगल में आप प्रोटेक्ट और टाइम का भी इंडिकेटर आपको दिखाई देगा। दोस्तों हम बात करेंगे इस मशीन का लोड। तो चलिए दोस्तों हम बात करते हैं इस मशीन का लोड के बारे में। दोस्तों हम आपको बता दें अगर आप इस मशीन को अगर आप टू ओम पर चलाएंगे तो चलिए दोस्तों हम बात करेंगे इसका लोड कैलकुलेशन के बारे में। अगर आप इस मशीन को एट ओम पर चलाते हैं तो पर चैनल इसका आउटपुट एक हज़ार वाट का आउटपुट निकल कर आता है। तो दोस्तों अगर आप एक हज़ार वाट का स्पीकर लगा रहे हैं तो पर चैनल एट ओम पर एक स्पीकर आप लगा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों फोर ओम पर बात करते हैं। अगर फोर ओम पर चला रहे हैं तो पर चैनल पंद्रह सौ पचास वाट का इसका आउटपुट निकल कर आएगा। तो दोस्तों हम बात करें टू ओम का, टू ओम का बात करेंगे तो पर चैनल, पर चैनल आपको बाईस सौ पचास आउटपुट निकल कर बाहर आएगा, वो भी आर एम एस पावर में। तो दोस्तों हम बात कर लेते हैं ब्रिज मोड आउटपुट के बारे में बात करेंगे। तो इस पर एट ओम पर बात करें तो एट ओम पर इकतीस सौ का आउटपुट निकलता है। अगर फोर ओम पर चलाते हैं तो फोर ओम पर पैंतालीस सौ इसका आउटपुट निकलता है। तो दोस्तों हम चलिए हम बात कर रहे हैं, हम बात करेंगे इसका डैम्पिंग फैक्टर का। दोस्तों हम बात करें इसका डैम्पिंग फैक्टर का तो डैम्पिंग इसका चार सौ दिया गया है। तो चलिए हम आगे बात करते हैं इस मशीन का वेट का। तो ये मशीन का वेट अप्रोक्स वेट इसका बता रहे हैं आपको। इस मशीन का वेट है छत्तीस किलो पचास ग्राम। तो दोस्तों छत्तीस किलो पचास ग्राम का इसका वेट है मशीन का। तो चलिए हम बात कर रहे हैं इस मशीन का प्राइस का। तो दोस्तों हम बात करें इस मशीन का अप्रोक्स प्राइस, तो इसका प्राइस है, अगर आप वेबसाइट पे Ahuja इस, अगर आप मेंशन देखेंगे तो इसका वेबसाइट पर छत्तीस हजार पाँच सौ सात रुपया इसका मेंशन दिया गया है। चलिए हम बात करेंगे पर चैनल पर कितने वाट का आ, कितना ओम पर आउटपुट देना चाहिए। तो चलिए अगर दोस्तों आप बेस चला रहे हैं तो एट ओम पर एक हज़ार वाट चलाइए पर चैनल पर एक एक हज़ार वाट का चला सकते हैं। तो बेस चलाएंगे तो आपका पर चैनल पर 1550 वाट का आउटपुट निकलेगा। तो आपको पर चैनल Ahuja का 650 वाट का 18 इंच जो बेस है उसको डबल एक चैनल पर दो, एक चैनल पर दो लगा सकते हैं डबल स्पीकर में। तो दोस्तों हम बात करेंगे इसका टू ओम पर। टू ओम पर अगर हम बात करें तो अगर इसमें टप चला रहे हैं तो बेस तो टू ओम पर नहीं चलाएं तो अच्छा रहेगा। अगर टॉप चला रहे हैं आप तो टॉप चला रहे हैं तो पर चैनल इसका 2250 का आउटपुट निकलता है। Ahuja का 500 वाट जो स्पीकर है इसमें का 15 इंच का स्पीकर जो पर चैनल 2250 का आउटपुट निकलता है। तो हम बात करेंगे एक टप आपका 1000 वाट को होना चाहिए। तो जैसे कि हम बात करें एक टॉप में 500 वाट स्पीकर और 500 वाट स्पीकर यानी डबल स्पीकर 1000 वाट और प्लस 100 वाट का एचएफ यानी ग्यारह सौ का आप ग्यारह सौ वाट का आपका टॉप बनता है। तो दोस्तों हम बात करेंगे दो टॉप बाईस वाट का बनेगा, इसका आउटपुट है बाईस सौ पचास। तो दोस्तों बाईस सौ पचास का आउटपुट है, एक नंबर बहुत अच्छा आपका बेस भी निकलेगा, बहुत अच्छा आपका टॉप भी चलेगा। तो पर चैनल बाईस सौ पचास और चैनल बी में भी बाईस सौ पचास आउटपुट है। तो सेम इसमें भी जितना चलाएंगे सेम उसमें भी आप चैनल टू में भी चला सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को खत्म करते हैं। डीजे रिलेटेड आपको किसी भी प्रकार का वीडियो चाहिए तो कमेंट करके बताएं, आपको जल्द से जल्द वीडियो लाने का प्रयास रहेगा। तो यहाँ तक वीडियो देख चुके हैं तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि बहुत ही मेहनत से हम लोग वीडियो आपके लिए लाते हैं, और लाइक करिए। यहाँ तक वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।